दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने ब्लॉग पोस्ट की इंडेक्सिंग कैसे कर सकते हैं। दोस्तों, इंडेक्सिंग करना क्यों ज़रूरी है, कैसे करनी चाहिए, ये सारा बताऊंगा मैं इस वीडियो में। पर इस वीडियो में अगर आप पहली बार आए हैं दोस्तों तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। नमस्कार, मैं हूं विशाल और स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल guru gyan the knowledge में। दोस्तों, जैसा कि आपने थंबनेल में पढ़ ही लिया होगा कि आज मैं आपको क्या बताने वाला हूं। जी हां, आज मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने ब्लॉग पोस्ट की इंडेक्सिंग कैसे कर सकते हैं। दोस्तों, बहुत आसान है इंडेक्सिंग करना और ये बहुत ही ज़रूरी होता है। जैसे ही दोस्तों आप ब्लॉग पोस्ट लिखते हैं वैसे ही आप इंडेक्सिंग कर दीजिए, क्योंकि दोस्तों जब तक आप इंडेक्सिंग नहीं करेंगे तब तक गूगल को पता ही नहीं लगेगा कि आपने कोई पोस्ट लिखा भी है। तो जब तक गूगल को पता लगेगा इंडेक्सिंग के थ्रू, दोस्तों जब आप इंडेक्सिंग करेंगे तभी गूगल को पता लगेगा कि आपने कोई पोस्ट लिखा है, उसे मैंने वायरल करना है या google search में लेके आना है, कैसे लेके आना है, ये सारा जब तक आप इंडेक्सिंग नहीं करेंगे तब तक ये काम नहीं होगा। दोस्तों, आपका इंडेक्सिंग करते ही अगर आपका लक अच्छा रहा, दोस्तों कुछ लक की भी बात होती है, कुछ ट्रिक की भी बात होती है। दोस्तों, अगर आपका लक अच्छा रहा तो शायद आपने जो ब्लॉग पोस्ट लिखा है वो वायरल हो जाए, google search में आना शुरू हो जाए और उसमें मिलियंस में ट्रैफिक आना शुरू हो जाए। दोस्तों, जब तक आपका ब्लॉग पोस्ट सर्च में ही नहीं आएगा, इंडेक्स ही नहीं हुआ होगा दोस्तों, तो गूगल उस पोस्ट ही नहीं करेगा, गूगल को पता ही नहीं चलेगा कि आपने कोई पोस्ट लिखा है। ऐसे तो दोस्तों हज़ारों लोग लिख देते हैं, कई बोलते हैं कि हमें व्यूज़ नहीं आते हैं। दोस्तों, मैं आपको अपना भी दिखाऊंगा कि मैंने काफ़ी दिनों से ब्लॉग पोस्ट लिखना शुरू किया है। अभी दोस्तों मैंने उसे मोनेटाइजेशन के लिए दिया है, अप्लाई किया है, शायद एक या दो दिन में उसका रिप्लाई आ जाएगा दोस्तों। पर मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे अपनी इंडेक्सिंग कर सकते हैं। जब से दोस्तों मैंने भी इंडेक्सिंग करना शुरू किया है, मुझे भी व्यूज़ काफ़ी अच्छे आना शुरू हुए हैं। और दोस्तों जो मेरा ट्रैफिक है सारा का सारा यूएस का ट्रैफिक है। तो दोस्तों मैं आपको इस सारी जानकारियां दूंगा कि आप कैसे इंडेक्सिंग कर सकते हैं, आप कैसे ट्रैफिक ले सकते हैं, ये सारा जानकारियां सॉरी सारी जानकारियां दूंगा मैं आपको इस वीडियो में। अगर इस वीडियो में ना दे पाऊँ दोस्तों तो कुछ एक वीडियोस आपको लगातार ऐसे ही मिलेंगे जिनमें आपको blogger से रिलेटेड हर वो जानकारी मिलेगी जिसकी आपको ज़रूरत है। पर उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, नोटिफिकेशन ऑन करके ऑल पे क्लिक कीजिएगा ताकि आपको आने वाले वीडियोस की जानकारी मिलती रहे।
तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको अपनी वेबसाइट दिखा देना चाहता हूं। ये देखिए, ये मेरी वेबसाइट है। मैं हेल्थ एंड फिटनेस से रिलेटेड यहाँ पोस्ट डालता हूं। दोस्तों, जब से मैंने इंडेक्सिंग करना शुरू की है, आप देख रहे हैं व्यूज़ मेरे, जैसे देखिए मैंने पब्लिश किया है एक मार्च को, ठीक है दोस्तों, एक मार्च यानी एक दिन पहले, ठीक है दोस्तों, एक मार्च को इसे अपलोड किया है मैंने। और इस पे व्यूज़ आप देख सकते हैं कि 178 यहाँ व्यूज़ आ चुके हैं। ये मैंने 27 फेब को किया है, इसमें 55 ही है, ये भी 27 को है, 108 व्यूज़ हैं, ठीक है दोस्तों। तो इस तरह से आप भी इंडेक्सिंग करेंगे जिस जिस टॉपिक पर, तो वहाँ पर आपको व्यूज़ आना शुरू हो जाएंगे। ठीक है दोस्तों, अब इंडेक्सिंग करेंगे कैसे वो मैं आपको बताऊंगा। तो दोस्तों उसके लिए सबसे पहले आप अपने फ़ोन पे गूगल क्रोम ओपन कर लीजिएगा, वहाँ लिखिएगा google search console. ठीक है दोस्तों, जैसे ही आप google search console करेंगे इस तरह का इंटरफेस आएगा। ये सबसे ऊपर आप देख रहे हैं google search console टूल्स, आप यहाँ क्लिक कर दीजिएगा। जैसे ही यहाँ क्लिक करेंगे स्टार्ट नाउ पे क्लिक कीजिएगा। स्टार्ट नाउ पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। इस तरह के इंटरफेस आने के बाद दोस्तों यहाँ देखिए यूआरएल लिखा है, आप इस पर कर दीजिएगा। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों अब आपको जिस भी आप पोस्ट को इंडेक्स करना चाहते हैं उसका यूआरएल यहाँ पोस्ट कर दीजिएगा। चलिए हम थोड़ा नीचे आ जाते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये एक मेरी पोस्ट है, मैंने शायद इसकी इंडेक्सिंग नहीं की है, तो चलिए आज इसकी इंडेक्सिंग करके मैं आपको बताता हूँ। इसके व्यू जहाँ लिखा है दोस्तों, ये आंख का निशान बना है, आप यहाँ जाइएगा, राइट क्लिक कीजिएगा और इसका लिंक कॉपी कर लीजिए, कॉपी लिंक एड्रेस आप यहाँ क्लिक कर दीजिएगा, यानी इसका यूआरएल जो है वो कॉपी हो चुका होगा। ठीक है दोस्तों, ये देख लीजिए weight lose tip number one. Okay दोस्तों, इसकी इंडेक्सिंग हम करेंगे, यहाँ आएंगे, वो मैंने आपको पहले बता दिया, यहाँ उस यूआरएल को हम पेस्ट कर देंगे और एंटर कर देंगे। जैसे ही दोस्तों एंटर करेंगे, ये देखिए यहाँ इस पोस्ट की हमने इंडेक्सिंग नहीं की है, तो यहाँ आ चुका है दोस्तों URL is not on Google, यानी हमारा यूआरएल जो है वो गूगल में नहीं है। तो जब तक दोस्तों हमारा यूआरएल ही गूगल में नहीं है तो ना ही हमें व्यूज़ आएंगे और ना ही हमारी अर्निंग होगी, क्योंकि दोस्तों हमारी अर्निंग डिपेंड करती है हमारे व्यूज़ पे कि जितना आपके ब्लॉग पे ट्रैफिक आएगा उस हिसाब से आपकी अर्निंग भी होगी, अगर आपका ब्लॉग वेबसाइट मोनोटाइज हो चुकी है। ठीक है दोस्तों, तो वो भी मैं आपको बताऊंगा कि मेरे व्यूज़ कहाँ से आ रहे हैं, वो व्यूज़ मैंने आपको दिखा दिया। अब दोस्तों चलते हैं, ये इस तरह से कर देंगे आप। दोस्तों यहाँ लिखा है टेस्ट लाइव यूआरएल, तो आप यहाँ क्लिक कर दीजिएगा। जैसे ही यहाँ क्लिक करेंगे दोस्तों यहाँ टेस्टिंग चल पड़ेगी। दोस्तों ये थोड़ा सा समय लेता है, एक से दो मिनट ये लेता है, कभी-कभी जल्दी भी हो जाता है, बट दोस्तों एक से दो मिनट ये लेता है और आपकी इंडेक्सिंग करना शुरू कर देता है। आपका टेस्ट कर रहा है, आपके जो यूआरएल आपने दिया है गूगल को कि इसकी इंडेक्सिंग कीजिए, तो उसकी टेस्टिंग कर रहा है। तो दोस्तों वीडियो को जल्दी से जाके लाइक कर दीजिए और चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए और नोटिफिकेशन जरूर ऑन कर दीजिएगा दोस्तों, क्योंकि नोटिफिकेशन जब तक आप ऑन नहीं करेंगे तब तक आपको दोस्तों मेरे नए वीडियोस की मैसेज नहीं आएगा। चलिए दोस्तों ये हमारा हो चुका है, पर दोस्तों अब एक मेन इशू आ चुका है, URL is available to Google but has issue, यानी हमारा यूआरएल जो है वो गूगल पर अवेलेबल है बट एक इशू है। अब इशू क्या है दोस्तों, थोड़ा सा स्क्रॉल करके नीचे आएंगे, यहाँ देखिएगा, यहाँ नीचे लिखा है ब्रेड क्रम्स। अब दोस्तों ये ब्रेड क्रम्स क्या है इसके बारे में मैं आपको सारी जानकारियाँ नेक्स्ट वीडियो में दूंगा दोस्तों। तो इसके लिए हम इस एरर को हटाने के लिए क्या करेंगे दोस्तों, हम अपने दोबारा blogger पोस्ट पे आ जाएंगे, उसी जो हमने यूआरएल लिया था जिस पोस्ट का, उस पोस्ट को ओपन कर देंगे। ओपन करने के बाद दोस्तों कुछ नहीं कीजिएगा, ये जो आपका टाइटल दिया है आपने इसको कॉपी करके यहाँ लेबल लिखा है दोस्तों, आप ये लेबल देख रहे हैं, लेबल पर पेस्ट कर दीजिएगा। अब पेस्ट तो कर देंगे दोस्तों, पर एक ध्यान रखिएगा कि इसका जो गैप है वो आप यहाँ कम कर दीजिएगा। जितना भी गैप है दोस्तों, इस गैप को यहाँ कम कर दीजिएगा, यानी कोई भी इसमें स्पेस नहीं रहना चाहिए। ठीक है दोस्तों, तो ये हमारा लेबल यहाँ तैयार हो चुका है। अब ये अपडेट कर देंगे हम यहाँ। देखिए से चेंजेस सेव्ड हो चुकी है। बैक जाएंगे दोस्तों, दोबारा इसको रिफ्रेश करेंगे। रिफ्रेश करने के बाद दोस्तों नीचे आ जाएंगे उसी पोस्ट पे, ये है इसका यूआरएल, हम दोबारा कॉपी कर लेंगे लिंक एड्रेस और दोबारा वहाँ चले जाएंगे दोस्तों। अब यहाँ इसी को हम दोबारा पेस्ट कर देंगे। ठीक है दोस्तों, पेस्ट करने के बाद इसको एंटर मार देंगे। तो जैसे ही हम एंटर करेंगे दोस्तों, ये देखिए ये दोबारा से इस तरह आ चुका है। अब हमें इसे दोबारा से टेस्ट लाइव यूआरएल यहाँ क्लिक कर दीजिएगा। दोस्तों अगर इस तरह की प्रॉब्लम आपको फेस करनी पड़ेगी तो कुछ घबराइएगा नहीं, ऐसा मत सोचिएगा कि यार ये गलत हो गया, क्या हमने अपने पोस्ट पे कुछ गलत तो नहीं लिख दिया है। काफ़ी लोग पूछते हैं दोस्तों कि ये कैसे होता है, ये चीज़ नहीं हो रही है सर। तो दोस्तों आप इसको बिल्कुल सीरियस मत लीजिएगा कि घबराने की कोई बात नहीं है, आप बस अपना लेबल सेट कर दीजिएगा। अभी देखिए ये जैसे ही हमने लेबल सेट किया है और दोस्तों ये आपके सामने कुछ ही सेकंडों में, अब तो दोस्तों कुछ सेकंड से रह चुके हैं, कुछ सेकंडों में आपके सामने रिजल्ट आ जाएगा। ये देखिए पहले दोस्तों आ रहा था URL is available to Google but has issue, but यहाँ अब क्या आ चुका है दोस्तों, ये देखिए यहाँ ग्रीन टिक आ चुका है, URL is available to Google. Okay दोस्तों कोई इशू नहीं है। नीचे आएंगे, देखिए यहाँ पहले इशू आ गया था दोस्तों, बट यहाँ अब ओके हो चुका है। अब क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ ये आप देख रहे हैं रिक्वेस्ट इंडेक्सिंग, आप इस पर क्लिक कर दीजिएगा। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे दोस्तों ये आपकी सबमिटेशन सक्सेसफुल हो जाएगी कुछ ही सेकंडों में। ये देखिए ये हो चुका है। अब यहाँ गॉट it कर दीजिएगा। तो गॉट it करने के बाद दोस्तों ये इस तरह का यहाँ टिक आ चुका होगा, यानी यहाँ लिखा है इंडेक्सिंग रिक्वेस्टेड, यानी आपने अभी रिक्वेस्ट किया है गूगल को कि हमारा जो पोस्ट हमने लिखा है उसको आप google search में लेके आओ। ठीक है दोस्तों, तो ये कुछ ही आ, मिनटों में, घंटों में या 24 घंटों के अंदर अंदर आपको एक मेल आ जाता है जिसमें आपको बताया जाता है कि आपकी इंडेक्सिंग पूरी हो चुकी है। अब आपका जो google post है वो आगे लोगों के सामने दिखना शुरू हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो आप भी इसी तरह से दोस्तों ये इंडेक्सिंग कर सकते हैं अपने google post को दोस्तों, जो, जो सॉरी google post बोल रहा हूँ, जो blogger पे पोस्ट आपने लिखा है उस पोस्ट के थ्रू दोस्तों आप अपने व्यूज़ ले सकते हैं इंडेक्सिंग के थ्रू। देखिए दोस्तों मैंने आपको दिखाया कि मेरे कितने व्यूज़ आ चुके हैं, कुछ एक दिनों में ही, देखिए घंटों में ही मैं बोल रहा हूँ। ये देखिए आप देख रहे हैं one seventy, sorry, one hundred seven views हैं दोस्तों, one ninety five, one sixty nine, one hundred eight, fifty five, one seventy eight. दोस्तों अब मैं आपको दिखाऊंगा कि ये आ कहाँ से रहे हैं। स्टार्स पे जाएंगे, ये देखिए ऑल टाइम है, अ, 1418। ओके दोस्तों, तो टुडे आज के कितने हैं, 463। ठीक है दोस्तों, तो कल कितने थे, 623। ठीक है दोस्तों, तो इस तरह से आप इनको व्यूज़ कैसे करेंगे ये सारा आगे आगे धीरे धीरे मैं आपको किस तरह से आप ट्रैफिक लेके आएंगे वो सारी जानकारियां मैं आपको दूंगा इस वीडियो में। ठीक है, तो इस वीडियो में सॉरी दोस्तों, अगले आने वाले वीडियोस में आप देखते हैं, मैं आपको बताता हूं more about this blog. Okay दोस्तों, अब थोड़ा सा नीचे आएंगे, मैं आपको दिखा देता हूं कि ट्रैफिक मुझे कहां से कौन सी कंट्री से आ रहा है। ये देखिए आप देख सकते हैं दोस्तों, ये मेरा ट्रैफिक है यूनाइटेड स्टेट से। जी हाँ, यूनाइटेड स्टेट से मुझे 1000 से ऊपर व्यूज़ आ चुके हैं वन के। ठीक है दोस्तों, यानी यूनाइटेड स्टेट से अगर किसी को इतने व्यूज़ आ जाएं तो सोचिए उसको, अ, अ, अर्निंग कितनी होगी। दोस्तों अभी फ़िलहाल मैंने अपनी जो, अ, वेबसाइट है इसे मोनेटाइजेशन के लिए अप्लाई कर रखा है। ये देखिए आप देख सकते हैं, ये अप्लाई कर रखा है मैंने यहाँ मोनेटाइजेशन के लिए। ये कुछ ही दिनों में, अ, एक दो दिनों में शायद मुझे अप्रूवल पूरी तरह से मिल जाएगा। यहाँ लिख चुका है getting your blog ready to show ads. ठीक है दोस्तों, तो यानी कुछ ही दिनों में ये मुझे पूरी तरह से मोनेटाइजेशन इसकी हो जाएगी और मैं यहाँ से भी अर्निंग करना शुरू हो कर दूंगा। दोस्तों आप भी इसी तरह से काम कीजिए और अगर आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो आप हमें इंस्टाग्राम या टेलीग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। तो दोस्तों ये थी जानकारी, चलिए मिलते हैं आगे।
तो देखा आपने कितना आसान है इंडेक्सिंग करना। तो दोस्तों अब आप भी अपने हर ब्लॉग पोस्ट की इंडेक्सिंग कीजिए। जी हाँ, हर ब्लॉग पोस्ट की इंडेक्सिंग कीजिए ताकि वो google search में आए और आपका जो पोस्ट आपने लिखा है वो वायरल हो जाए, google search में आना शुरू हो जाए, उस पर ट्रैफिक आए। जब आपके ब्लॉग पोस्ट पर ट्रैफिक आएगा दोस्तों, आपका ब्लॉग, अ, वेबसाइट भी मोनेटाइज होगी और साथ में दोस्तों आपको अर्निंग भी शुरू हो जाएगी। क्योंकि दोस्तों ब्लॉग पोस्ट से लिखकर blogger पे दोस्तों लोग लाखों और करोड़ों रुपया महीने का कमा रहे हैं, तो आप क्यों नहीं कमा सकते हैं। तो दोस्तों ये थी जानकारी। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिएगा और साथ में दोस्तों सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, क्योंकि आपको पता है कि यही प्यार तो हमें मिलता है। And I like your like.